मौस से पहले पतनी को पती की नहीं वलकि सताने लगी पुराने फ्रेमी की यार आशिक के फ्रेम में अंधी पतनी ने पती से कई डाली घचिय डिमाड दुनिया का कोई भी पती नहीं मानेगा बाद मरने से पहले पतनी ने वदाई अपनी आखरी एक्षा तो सुनते ही खौल उटा पती का खून पती ने कहा कैसे किसी और को सोव दू अपनी बीवी सजान कर आपके भी उड़ जाएंगे खोश पती ने अपने पुरारे प्रेमी को लेकर पती से कही ऐसी बात कि गुसे में आग बुबूला हो गया पती शोशल मीडिया पे छुड़ गई बहस पती या पतनी कौन है सही लोगों ने बताई अपनी राय पती पतनी का रिष्टा एक ऐसा रिष्टा होता है जहां दोडों को एक दूसरी के लिए उनके मन में अथाव प्रेम होता है वो दोडों ही एक दूसरी के खुशी के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करनी को तयार रहते है लेकिन ऐसा तब सम्मभ होता है जब दोडों ही एक दूसरी के सच्ची और इमानदार रहे है लेकिन आज हम आपको जुगहारी बताने चाह रहे है वो बेहत दिल्चस्प और हैरान करने वाली है दरसल एक महिला को डॉक्टर ने बताया कि वो बेहत गंबीर बिमारी से जूज रही है और वो चंद महीने की ही महमाल है इसने बीच बिबार महिला ने अपने पती को अपनी आखरी इक्षा बताई लेकिन महिला ने शक्स से कुछ ऐसा कहा जिसे सुनते ही इसके होश उड़ गए अब इस शक्स ने सोचल मीडिया पर पूरा बाग क्या शेर किया है जिसे पढ़कर लोग दंग रह गए आई जानते हैं कि महिला ने ऐसी क्या अंते मिक्षा जताई की पती हिल गया वीड़ बागे बढ़ने से पहले आपसे एक छोड़ी से रिक्वेस्ट है कि फेस्बॉक पेच में नाया है तो इसो फॉलो करना बिलकुल भी ना भूले आपको बता ले कि एक रिपोर्ट के अनुसार शक्स को डर है कि वो पत्नी के अंते मिक्षाओं में से एक को पूरा नहीं कर पाएगा बड़े भारी मन से उसने शोशल मीडिया पर लोगों को बताया कि उसकी पत्नी को टर्म नर डिजीज हुआ है वो कीवर्ड नौ मेनी की महमान है शक्स ने कहा है कि उसके आखरी दिनों में उसे पूरी तरह सपोर्ट करना चाता हूँ लेकिन उसने मुझे धर्म संकट में डाल दिया है शक्स के मुदाविक पत्नी ने उससे अपने पूर्वे प्रेमी के साथ रात गुजारने की एक्चा जाहिर की है महिला की आखरी एक्षा सुनते ही पती संदे रह गया उसके दिमाग ने भी काम करना बंद कर दिया उसे समझ ही नहीं आ रहा कि अब वो क्या करे इसके बाद उसने शोशल मीडिया पर लोगों से इस बारे में ज्राय मागी शक्स ने कहा है कि हम दस साल से साथ है मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि वो मुझे छोड़ कर चली जाएगी मैं उसके बिना नहीं जी पाऊँगा लेकिन हाली में जब उसने मुझसे पूर प्रेमी को लेकर अपनी अंतिमिक्षा जदाई तो मैं हैरार रहे गया शक्स को इस बाद का दुख है कि उसकी पतनी को हमेशा से ये लगता था कि फिजिकली वो अपने पूर प्रेमी से ज़ादा जुड़ी हुई थी शक्स ने आगी कहा कि मैं जानता हूँ कि मुझे इसका कैसे जवाब देना है लेकिन अपने पतनी की हालत को देख कर घबरा जाता हूँ अब इस पोस्ट पर धेरो लोगों ने कॉमेंट किया है उस लोगों का कहना है कि भले पतनी मौत की गगार पे है लेकिन आप उससे अपने दिल दुखाने का अधिकार ना दे वही कुछ लोगों का मानना है कि हो सकता है कि विमारी की वज़े से पतनी गलत ने न ले रही है आप इस विशे में क्या बोनना चाहते है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बता है फेस्बुक पेज को फॉलू करना बिलकुल भी ना बुले अभी क्लिक के वल इतना है